तो Sony India को अपना नया एमडी और सीईओ मिल चुका है, जो कि होने वाले हैं Gaurav Banerjee. Gaurav Banerjee सक्सीड करेंगे एनपी सिंह को, जो पिछले 25 सालों से सोनी में है एंड अब वो सोनी में ही रहेंगे एक साल के लिए, इस फाइनेंशियल ईयर के लिए, लेकिन एज नॉन एग्जीक्यूटिव चेयरमैन। वो इसलिए क्योंकि एनपी सिंह देखना चाहते हैं कि भाई सब कुछ स्मूथली होना चाहिए, ठीक है, ये जो पावर शिफ्ट है स्मूथली हो जाए। अब Gaurav Banerjee की बात की जाए, इनका 40 साल का करियर है, ये आज तक में एज एंकर इंट्रोड्यूस हुए थे, फिर ये चले गए स्टार न्यूज पर, फिर स्टार न्यूज एबीपी न्यूज वगैरह बन गया, और फिर बंदा चला गया डिज्नी में। जी हाँ, डिज्नी में ये disneyplushotstar के कंटेंट मैनेजर हेड थे एंड जो इनके टीवी चैनल्स थे स्टार के, वहां के भी हेड थे। सोनी ने तो इस पर यह comment किया कि भाई वो बहुत एक्साइटेड है कि ये बंदा फोड़ने वाला है, इनका जो विजन है वो सोनी को मजा देगा। अब ये जरूरी क्यों हो जाता है? क्योंकि अगर रिलायंस और डिज्नी का मर्जर पूरी तरह से कंप्लीट हो जाता है, उनकी सरकार बन जाती है, तो ऑपोजिशन में खड़े होंगे सोनी, वो भी Gaurav Banerjee की लीडरशिप की तरह। तो समझ रहे हो, हेड ऑफ ऑपोजिशन हो जाएंगे। It's like Reliance versus Sony. Reliance की तरफ डिज्नी के UdayShankar होंगे, जो कि भाई इस बिजनेस में बहुत फाड़ है, एंड सोनी की तरफ है अपने गौरव।